खेतरी में निसुलक गुमरिया कोचिंग संस्थान द्वारा मेगा पोदे वित्रन कारिकरम का उजन विदायक प्रत्यासी मनोज गुमरिया द्वारा दस जार पोदों को किया जाएगा वित्रन खेतरी उपकरेंड में निसूल के गुमरिया कोचिंग संस्तान द्वारा मेगा पोदर वित्रन कारिकरम का उजन किया गया जिसमें मुख्य हैतिती विदाइक पड़ती ऐसी मनोज गुमरिया रहे कारिकरम के सुरुआत खेतरी के गुमरिया ओफिस में शेकड़ों लोगों को पोदों का वित्रन कर किये गई इसके बाद गुमरिया कोचिंग संस्तान में भी चातर चातराओं को फल्दार वर चायदार पोदों का वित्रन किया गया कारिकर्म के सुरुआत करते हुए गुमर्या ने कहा कि स्रावन मास में पूरे महीने दस हजाद पोदों का वित्रन किया जाएगा वित्रन कारिकर्म हर ग्राम पंचायत में जाकर जूरुत मुंदों को वित्रित किया जाएगे साथ ही पोदों के रख रखावज देखवाल की भी जिम्मेदारी सोपी जाएगी और इसमें सभी खेटड़ी वासी बढ़ चड़ के भावी हैं एक परिवार एक पेड़ कम से कम हमें लगाना चाहिए और मैं समझता हूँ कि पेड़ का हमारे जीवन में जो महत्व है वो सब लोग जानते हैं और सब के लिए पेड़ महत्व पून हो यही लक्षे है कि खेटड़ी के अंदर जो हमारी वन भूमी है और वन भूमी के भार जो आबादी की भूमी है जहां हम सब लोग रहते हैं सभी को एक पेड़ जरूर लगाना से और ज्यादा से ज्यादा पेड़ू को लगा के हम ये लक्षे रखें कि पूरा छेत्र हरा बरा नजर आए और सुन्दर नजर आए इसी के साथ हम लोगों ने इस कारी करम की सुरुवात करिए जिसके चलते लोगों ने बढ़ चड़ के भाग लिया मैं इस पूरे कारी करम की सफलता के लिए खेतिडी छेतर के सभी लोगों से अनुरोध करता हूँ कि आपके बीच में 10,000 पेड़ों का क्रीव इतरन करना और उन पेड़ों को लगवाना मेरा लक्षे है इसके लिए आप सबसे सयोग मानता हूँ साथ ही साथ ये भी अनुरोध करता हूँ कि जिस परकार हम परिवार में अपने परिवार के सदस्ते चोटे से चोटे बस्ते का लालन पालन करते हैं उसी परकार से पेड़ का भी लालन पालन करें उसे भी समय पर पानी और आजी चीजे दें और रक्षा करें और बढ़ा करें ताकि वो हमें फल और छाया दोनों परदान करते के इसी लक्षे के साथ ये पूरे स्रावन मास तलेगा और इस पूरे महीने के अंदर हम लोग 10,000 पेड़ों का वित्रण हैं हमारी जो स्कूले हैं कोलेज हैं साथ में जो सिक्षन संस्तान हैं हमने जो कोचिंग क्लासे चला र करवाएंगे और जाके उनकी मदद करके पेड़ों को लगवाएंगे